Good evening friends, welcome back again my channel H P twenty three ANIL ARMY RIDER। दोस्तों आप लोगों का फिर से स्वागत है मेरे चैनल के ऊपर। दोस्तों तो आज फिर मैं आप लोगों के सामने आ गया हूँ एक अच्छी और इंपॉर्टेंट न्यूज़ लेके। दोस्तों तो आज हम बात करेंगे commutation के ऊपर कि डिफेंस का जो commutation है, पेंशन जाने पर आपको कितना मिलेगा, उसके लाभ क्या हैं और उसका नुकसान क्या है, वो सारी चीज़ें मैं आज इस वीडियो के अंदर कवर करूंगा दो, दोस्तों। तो इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, ज़्यादा से ज़्यादा मेरे आर्मी पर्सन भाई हैं या मेरे एक्स सर्विसमैन भाई हैं, तो उन तक पहुंचाना आप लोगों की जिम्मेवारी है दोस्तों। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को आपने शेयर करना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये जानकारी पहुँच सके। और दोस्तों अगर मेरे वीडियोज आप लोगों को अच्छे लग रहे हो तो प्लीज़ वीडियो तो चैनल को लाइक कर दें, आप शेयर कर दें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। आशा करता हूँ आप लोग अपने घर पर स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे दोस्तों। तो दोस्तों आप मेरी यही हमेशा यही कोशिश रहती है कि मैं आप लोगों के लिए कुछ अच्छी अच्छी न्यूज़ लेके आऊँ, अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन लेके आऊँ। तो दोस्तों आज भी मैं वही कर रहा हूँ और आप लोगों के लिए लेके आऊँ। चलिए ज़्यादा देर न करते हम चलते हैं वीडियो के ऊपर दोस्तों।
तो फ्रेंड्स हम आ गए हैं अभी अपने पेज के ऊपर। तो आज मैं आप लोगों को दिखाने जा रहा हूँ, आप आप लोग ये देख पा रहे होंगे स्क्रीन के ऊपर कि पेन्शन commutation कैसे होता है तथा commutation में लाभ या नुकसान। दोस्तों तो डिफेंस पर्सन को रिटायरमेंट के समय एक लंपसम एक अमाउंट मिलता है जो कि उसे रिटायरमेंट के पश्चात सेटल होने में काफ़ी मददगार होता है। रिटायरमेंट के समय डिफेंस पेंशन को pension, service gratuity, AFPP fund, pension commutation, army group insurance fund यानी कि एजीआई, लीव इनकैशमेंट तथा दूसरे एडजस्टमेंट का पैसा मिलता है। डिफेंस पेन्शन commutation retirement case में ऑप्शनल होता है। डिफेंस पर्सन अपनी सेविंग का जो है 50% तक जो है commutation कर सकते हैं। अब इस वीडियो में मैं बात करूँ आगे कि डिफेंस पर्सनल जो है, जो डिफेंस पेंशनर हैं या डिफेंस पेंशन है जो, उसके कंप्यूटेशन commutation के बारे में मैं आज बात करने वाला हूँ। तो रिटायरमेंट के समय डिफेंस पर्सन के सामने सबसे महत्वपूर्ण सवाल ये होता है कि वो अपनी पेंशन का 50% commutation करे या नहीं। डिफेंस पर्सन को 50% पेंशन कम्यूट करने में फ़ायदा है या नहीं, इसके बारे में आज इस वीडियो में हम डिटेल से जानेंगे दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पर जो डिफेंस पेन्शन commutation है वो डिफेंस पर्सन जो है अपनी बेसिक पेमेंट पेंशन जो है उसका पचास परसेंट तक कम्यूट कर सकते हैं। सर्विस पेंशन रिटायरमेंट के समय basic pay plus MSP plus class pay plus ex group pay का पचास प्रतिशत होती है तथा पेंशन पर रिटायरमेंट के समय डियरनेस allowance, महंगाई भत्ता जिसे कहते हैं, वो मिलता है।
उदाहरण के तौर पर यदि डिफेंस पर्सन की बेसिक पे चालीस हज़ार रुपये है और क्लास पे तीन सौ रुपये है तो उसकी सर्विस पेंशन की कैलकुलेशन इस प्रकार से होगी। चालीस हज़ार प्लस बावन सौ प्लस तीन सौ डिवाइडेड बाई टू, यानी कि पैंतालीस हज़ार पाँच सौ divided by two is equal to बाईस हज़ार सात सौ पचास रुपये। इस पेंशन पर जो है डिफेंस पर्सन को डीए भी मिलता है दोस्तों। अब बात करते हैं पेंशन commutation फार्मूले के बारे में। पेंशन commutation निकालते समय डीए यानी कि महंगाई भत्ता उसमें नहीं जोड़ा जाता है। मान लीजिए डिफेंस पेंशन का जो 50 प्रतिशत डिफेंस पर्सन कम्यूट करता है तो उसकी commutation के प्रति महीना कटने वाली राशि जो है वो बाईस हज़ार सात सौ पचास डिवाइडेड बाई टू यानी कि ग्यारह हज़ार तीन सौ पचहत्तर रुपये होगी। यानी डिफेंस पर्सन को commutation में ग्यारह हज़ार तीन सौ पचहत्तर रुपये प्रति महीना पंद्रह वर्ष तक देने होंगे। पंद्रह वर्ष में जमा होने वाली राशि जो है वो भी मैं बता रहा हूँ कितनी हो जाएगी। ग्यारह हज़ार तीन सौ पचहत्तर इंटू बारह मंथ इज इंटू पंद्रह ईयर्स इज इक्वल टू कितना हो जाएगा दोस्तों, यानी कि बीस लाख सैंतालीस हज़ार पाँच सौ रुपये दोस्तों उसको जमा करने पड़ेंगे, देने होंगे इतने पंद्रह वर्ष तक। पंद्रह वर्ष में इतना पैसा वो गवर्नमेंट उनसे ले लेगी। डिफेंस पर्सन को जो पेंशन में उस समय जो डीए होगा वो भी मिलता है तथा महंगाई भत्ता जो है फुल पेंशन पर मिलता है, यानी उसे महंगाई भत्ता बाईस हज़ार सात सौ पचास रुपये पर मिलेगा। मान लीजिए चलिए एक रिटायरमेंट के समय महंगाई भत्ता दस प्रतिशत है तो पेंशन पर जो महंगाई भत्ता है वो क्या होगा, तो वो होगा फुल पेंशन इंटू महंगाई भत्ता और डिवाइडेड बाई हंड्रेड दोस्तों, यानी कि बाईस हज़ार सात सौ पचास इंटू दस divided by hundred is equal to बाईस सौ पचहत्तर रुपये, यानी कि फिफ्टी परसेंट commutation के बाद जो मिलने वाली जो पेंशन है वो कितनी होगी। <clears throat> ये भी चीज़ मैं आप लोगों को एकदम अच्छे से समझा देता हूँ दोस्तों यहाँ पर। तो यहाँ पर आप समझ पा रहे होंगे, यहाँ पर जो है ये आपको दिखाई दे रहा होगा क्लियरली, यहाँ पर हर चीज़ जो मैं यहाँ पर बता रहा बताना चाह रहा हूँ आपको, तो वो चीज़ आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे अच्छे से। तो चलिए चलते हैं आगे अभी स्क्रीन पर। अभी हम कि अभी मान लीजिए कि अभी हमने जो देखा है कि पेंशन commutation के प्रति जो महीना है जो है कितने पैसे कटते हैं और तथा commutation के पश्चात डिफेंस पर्सन को कितनी पेंशन मिलती है। तो अभी हम बात करेंगे 50 परसेंट commutation करने पर रिटायरमेंट के समय एक साथ कितनी राशि मिलती है तथा commutation करने में फ़ायदा है, है भी या नहीं है। तो ये सब कैलकुलेशन करते समय जो है आ, मैंने जो पेंशन आपको ऊपर बताई है, जिसको उदाहरण देख के तौर पर लेके मैंने आपको समझाया है। तो अभी हम बात करेंगे डिफेंस पेंशन जो commutation का फार्मूला क्या होता है, तो उसके बारे में अभी मैं बात करने वाला हूँ यहाँ पर।
तो जो अभी कैलकुलेशन हमने देखी 50 परसेंट पेंशन जो commutation करने पर डिफेंस पर्सन को 15 बरस में जो है बीस लाख सैंतालीस हज़ार पाँच सौ रुपये जो है जमा करने पड़ते हैं। अब बात करते हैं कि रिटायरमेंट के समय डिफेंस पर्सन को commutation करने पर कितने पैसे मिलते हैं। तो इसके लिए क्या है, पेंशन फार्मूला होता है जिसे हम commutation से मिलने वाली राशि का हमें पता चल जाता है और पेंशन का जो commutation फार्मूला है वो आपको यहाँ पर क्लियरली नजर आ रहा होगा दोस्तों। तो ये जो यहाँ पर है, जो मैं टिक लगा रहा हूँ, ये इसका फार्मूला है दोस्तों। तो यहाँ पर आपको क्लियरली ये चीज़ नज़र आ रही होगी यहाँ पर। तो 50% percent of pension into twelve into purchase value of the age next birthday, तो ये चीज़ यहाँ पर क्या है, मैटर कर रही है दोस्तों। यानी कि पेंशन commutation फार्मूले में जो परचेज वैल्यू बहुत ही महत्वपूर्ण होती है, तो परचेज वैल्यू को समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है। यहाँ पर परचेज वैल्यू की टेबल जो है मैं आपको नीचे दिखा रहा दिखा दूंगा, जो होगा कि आपको थोड़ी सी नज़र भी आ रही होगी अभी। तो परचेज वैल्यू में जो रिटायरमेंट के समय जो अगले जन्मदिन की आयु ली जाती है, यदि आप 35 वर्ष आप यदि यदि आप ना 35 वर्ष के होने के बाद रिटायर हो रहे हो तो आपकी परचेज वैल्यू कितनी रह जाए, कितनी हो जाए, ले ली जाएगी, 36 वर्ष ली जाएगी दोस्तों। तो आप इसमें देख पा रहे होंगे, इस टेबल के अंदर आप अच्छे से देख लीजिए, तो आप लोगों को क्लियरली नजर आ रहा होगा इस, इसके अंदर जो है सारी जो है इसके अंदर पूरा टोटली जो है commutation value express as number years and purchase यहाँ पर ऑलरेडी दी हुई है, तो आप इसको अच्छे से देख लेना दोस्तों। बात करते हैं अभी इस commutation फार्मूले से हम दो डिफेंस पर्सन को मिलने वाली जो commutation राशि है वो निकालेंगे अभी हम। एक डिफेंस पर्सन जो 35 वर्ष की आयु में रिटायर होता है और एक डिफेंस पर्सन जो 50 वर्ष की आयु में रिटायर होता है। इसके पश्चात ही हमें पता चलेगा कि पेंशन कम्यूट करने में फ़ायदा है या नहीं। चलिए पेंशन commutation फार्मूले की अभी वैल्यू रखते हैं हम, यानी कि 35 वर्ष की आयु में 35 वर्ष की आयु में रिटायर होने वाले व्यक्ति की commutation राशि कितनी हो जाएगी, आपको ये नज़र आ रहा होगा फ्रेंड्स, यानी कि ग्यारह हज़ार तीन सौ पचहत्तर इंटू बारह into nine point one three six, thirty six वर्ष की परचेज वैल्यू है, यानी कि बारह लाख सैंतालीस हज़ार चौंसठ रुपये। चलिए बात करते हैं आगे पचास साल की। अब पचास वर्ष की आयु में रिटायर होने वाले व्यक्ति की commutation राशि है ग्यारह हज़ार तीन सौ पचहत्तर इंटू बारह into eight point eight zero eight, यानी कि फिफ्टी वन वर्ष की परचेज वैल्यू कितनी होगी दोस्तों, यहाँ पर यहाँ पर होगी ये ये वैल्यू बारह लाख बाईस हज़ार बारह लाख दो हज़ार दो सौ बानवे रुपये। तो दोस्तों ये यहाँ पर क्या होगी, इक्यावन वर्ष की परचेज वैल्यू होगी। तो जो पेंशन कम्यूट की राशि है उससे स्पष्ट है कि दो व्यक्ति समान पेंशन यानी कि ग्यारह हज़ार तीन सौ पचहत्तर रुपये पंद्रह वर्ष के लिए कम्यूट करते हैं, परंतु जो व्यक्ति पैंतीस वर्ष की आयु में रिटायर हो जाते हैं उसे बारह लाख सैंतालीस हज़ार चौंसठ रुपये मिल रहे हैं, जबकि पचास वर्ष की आयु में जो रिटायर हो रहा है उसको कितना मिल रहा है, बारह लाख दो हज़ार दो सौ बानवे रुपये मिल रहा है। इस कैलकुलेशन से एक चीज़ स्पष्ट है कि कम उम्र में रिटायर होने वाले डिफेंस पर्सन को जो है पेंशन commutation में अधिक फायदा है, अधिक फायदा है दोस्तों।
अब बात करते हैं पेन्शन commutation बेनिफिट के बारे में। कम तो पेन्शन commutation के जो बेनिफिट है वो क्या है? पहला, पेन्शन commutation का सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि आपको एक साथ बहुत बड़ा अमाउंट मिल जाता है, जिसका जो प्रयोग है आप अपने बिजनेस में, घर बनाने में, बच्चों की एजुकेशन इत्यादि में कर सकते हैं यहाँ पर। सेकेंडली पॉइंट है, पेन्शन commutation में जो मिलने वाली राशि होती है वो टैक्स फ्री होती है, यानी उस पर, उस राशि पर कोई भी टैक्स नहीं लगता है। मानकर चलिए कि आपने 35 वर्ष की उम्र में आप रिटायर होते हैं, उसके बाद पेंशन कम्यूट नहीं करते हैं तथा फुल पेंशन लेते हैं। 35 वर्ष की आयु में रिटायर होने वाले एक्स सर्विसमैन दूसरी नौकरी के लिए ज़रूर कोशिश करते हैं। इस सिचुएशन में आपकी फुल पेंशन तथा दूसरी सैलरी मिलाकर आप टैक्स के दायरे में अवश्य आ जाएंगे और प्रति इसलिए पेन्शन commutation के द्वारा आप टैक्स बेनिफिट का फ़ायदा भी उठा सकते हैं। बात करें पॉइंट नंबर थ्री, पेन्शन commutation का तीसरा फ़ायदा इसका रिस्क फैक्टर है। यदि जो एक्स सर्विसमैन जिसने पेंशन कम्यूट की है तो उसकी ए, किसी कारणवश मृत्यु हो जाती है तो उसका बकाया commutation जो राशि है माफ़ हो जाती है और उसे बची हुई रकम भरने की आवश्यकता नहीं होती है। बात करें फोर्थ नंबर पॉइंट की, पेन्शन commutation पर मिलने वाली राशि पर सरकार आठ परसेंट जो है इन, इंटरेस्ट चार्ज करती है, जो कि पर्सनल लोन और ऑटो लोन की तुलना में कम होता है। यदि आपका इनमें से कोई लोन है तो आप commutation राशि से उसकी भरपाई करके फ़ायदा उठा सकते हैं। बात कर पॉइंट नंबर फाइव, बीआरएस लेने वाले जो डिफेंस पर्सन रिटायर होने के बाद दूसरी सरकारी नौकरी के लिए प्रयास करते हैं तथा जब वो दूसरी नौकरी भी ख़त्म करके रिटायर होने के पास होते हैं तो उनकी commutation की पंद्रह वर्ष की अवधि भी समाप्त हो चुकी होती है और उन्हें फुल पेंशन मिलना शुरू हो जाती है। पंद्रह वर्ष के commutation के दौरान जब जब उन्हें कम पेंशन मिलती है तब उनका खर्च दूसरी सैलरी से भी चल सकता है। तो बात करते हैं अभी पेन्शन commutation के नुकसान। पहला पॉइंट, यदि आपकी रिटायरमेंट के समय आयु 50 या उससे अधिक है तो आपको 35 वर्ष की आयु में रिटायर होने वाले डिफेंस पर्सन की तुलना में पेन्शन commutation में नुकसान है। यह नुकसान जेसीओ और अन्य रैंक में पचास हज़ार से लेकर सत्तर हज़ार रुपये तक हो सकता है, यानी वीआरएस लेने वाले जवान को पेन्शन commutation में अधिक फायदा है। पॉइंट नंबर टू, रिटायरमेंट के पश्चात यदि आपके पास कोई बड़ा खर्च नहीं है या आपके पास कोई इन्वेस्टमेंट प्लान नहीं है और आप इस commutation राशि को एफडी में डालना चाहते हैं जिसमें लगभग छः परसेंट इंटरेस्ट मिलता है, इस कंडीशन में भी आपको नुकसान है, क्योंकि पेन्शन commutation में आपको आठ प्रतिशत जो है इंटरेस्ट जो है लगता है। पेन्शन commutation के लिए योग्यता, पेन्शन commutation के लिए योग्यता, रिटायरमेंट के समय नंबर वन, रिटायरमेंट के समय डिफेंस पेंशन जो पर्सन है पेंशन के लिए एलिजिबल होना चाहिए। टू, उसके ऊपर कोई भी जो जुडिशियल केस नहीं होना चाहिए। तीन, पेन्शन commutation क्लेम रिटायरमेंट से पहले या रिटायरमेंट के एक वर्ष बाद तक सबमिट होना चाहिए। रिटायरमेंट के समय एक वर्ष बाद पेन्शन commutation क्लेम करने के लिए मेडिकल सर्टिफिकेट सबमिट कराना होता है। पेन्शन commutation में आठ प्रतिशत इंटरेस्ट लगता है तथा पंद्रह वर्ष तक पचास प्रतिशत पेंशन कम्यूट होती रहती है। पंद्रह वर्ष के पश्चात एक्स सर्विसमैन को फुल पेंशन मिलना शुरू हो जाती है। इस वो इस जो वीडियो में जो है पेन्शन commutation से संबंधित जानकारी जो है मैक्सिमम मैंने कवर कर दिया दोस्तों। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे दोस्तों के साथ इसको शेयर करें, मैक्सिमम एक्स सर्विसमैन के साथ शेयर करें, आर्मी पर्सन भाइयों के साथ शेयर करें दोस्तों। और जो जो पेंशन जाने वाले हैं उनके साथ तो पक्का शेयर करें इस चीज़ को दोस्तों। और दोस्तों अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। और क्योंकि मैं इन वीडियोज़ के लिए काफ़ी सारी मेहनत कर रहा हूँ तो आप लोगों के सपोर्ट से ही क्या है मेरी मेहनत का फल मुझे मिलेगा दोस्तों यहाँ पर। तो दोस्तों अगर ज़्यादा से ज़्यादा और जानकारी आप लोगों को कैसी चाहिए तो मुझे आप comment बॉक्स में comment करके बता सकते हैं। और दोस्तों बेल नोटिफिकेशन बटन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। तो मिलते हैं इसी तरह एक नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।